क्वेश्चन है number of glycosidic bonds in three full turn of B DNA are. ठीक है, एनसीईआरटी बेस्ड ही क्वेश्चन समझ लो आप इसको, थोड़ा सा कंसेप्चुअल टाइप बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है इनफैक्ट ये। तो इस देखो इस तरह के क्वेश्चन आपको करने चाहिए। वो कह रहा है कि जो बी डीएनए का स्ट्रक्चर है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना, बी डीएनए आपकी बुक में जो स्ट्रक्चर दे रखा है डीएनए का वो बी डीएनए का ही स्ट्रक्चर है। मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस वाला चैप्टर पढ़ो अच्छे से, उसमें क्लियर क्लियर लिखा है कि बी डीएनए का जो उन्होंने कॉन्फ़िगरेशन दिया है कि पिच की लेंथ कितना होता है, डायमीटर कितना होता है, वो सब बी डीएनए के अकॉर्डिंग उन्होंने दिया है। तो वो ये पूछ रहे हैं कि तीन full term of D turn of DNA में कितने Glycosidic बॉन्ड होते हैं, वो अपने को आंसर करना है। पहले तो हम ये देखते हैं कि तीन फुल टर्न का मतलब क्या होता है। देखो एक फुल टर्न का मतलब पिच, ठीक है, आपने पिच ऑफ डीएनए पढ़ा होगा, तो वो पिच का मतलब क्या होता है, फुल टर्न। मतलब क्या हुआ कि जैसे जिस पर्टिकुलर पॉइंट से देखो डीएनए, ये यहाँ यहाँ से शुरू करता हूँ मैं, ये डीएनए आया, इसने इस तरफ टर्न लिया, ये ऐसे आता है वापस, और फिर ये यहाँ पर आने के बाद में वापस इस पॉइंट पे, मतलब तुम समझ लो ये तुम इस पॉइंट को कंसिडर कर रहे हो ना, ये आया इस तरह से घूमता है ये, और वापस इस पॉइंट पर आकर ये सेम टर्न लेगा, अभी ये वापस सेम टर्न लेगा, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो है ये एक फुल टर्न है, समझ लो ये यहाँ तक आया। अब इसके आगे वापस ये सेम पैटर्न ऑफ टर्न को जो है फॉलो करेगा, तो इसको आप कहते हो पिच ऑफ डीएनए। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक this is called as pitch of DNA या फिर a full turn of DNA. अब आपने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा कि जो पिच ऑफ डीएनए रहता है, यानी कि डीएनए के एक फुल टर्न में जिसको आप पिच कहते हो, उसमें जो है दस बेस पेयर्स होते हैं। एक फुल टर्न ऑफ डीएनए में कितने बेस पेयर्स है? दस बेस पेयर्स। लेकिन बेस पेयर की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे ना, बेस पेयर का मतलब क्या होता है, ये बेस पेयर है, पेयर, पेयर मतलब क्या, जोड़ा, या बेसिस का पेयर। ये देखो आप ए और टी, यानी एक बेस पेयर्स में, एक बेस पेयर में कितने बेस पेयर, एक बेस पेयर में कितने बेसिस होंगे, दो। यानी अगर दस बेस पेयर्स होंगे तो टोटल बीस बेसिस होंगे। ये देखो आप, ये एक, ये दूसरा बेस पेयर, ये तीसरा बेस पेयर, ये चौथा बेस पेयर, ये पांचवा बेस पेयर, ये छठा बेस पेयर, सातवां बेस पेयर। तो बेस पेयर में दो बेसिस होते हैं, तो जितने बेस पेयर्स होंगे उसके डबल बेसिस हो गए, यानी टोटल कितने बेसिस हो गए, टोटल ट्वेंटी बेसिस हो गए एक फुल टर्न या एक सिंगल पिच में। लेकिन क्वेश्चन है कि तीन फुल टर्न की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो तीन फुल टर्न में कितने बेसिस होंगे, तो twenty into three sixty basis present है तीन फुल टर्न में। चलो ठीक है, हमने सबसे पहले नंबर ऑफ बेसिस कैलकुलेट कर लिए। अब हम चलते हैं कि Glycosidic बॉन्ड कहाँ पर प्रेजेंट होता है। तो देखो, देखो आपने स्ट्रक्चर पढ़ा होगा न्यूक्लियोसाइड्स न्यूक्लियोटाइड का, ये है पेंटोज शुगर, डीएनए में ये पेंटोज शुगर रहती है। इस पेंटोज शुगर के पहले कार्बन पे नाइट्रोजनस बेस अटैच्ड है, ये नाइट्रोजनस बेस, ये इसका कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर का दूसरा वाला, ये भी बेस और ये मिलके क्या बन जाता है, बेस पेयर। इसलिए कह रहा था कि एक बेस पेयर में दो होते हैं। ये जो Glycosidic बॉन्ड की हम बात कर रहे हैं, ये Glycosidic बॉन्ड प्रेजेंट होता है नाइट्रोजनस बेस और इस शुगर के बीच में, यानी ये जो बॉन्ड है ये है Glycosidic बॉन्ड। यानी हर एक पेंटोज शुगर के पहले कार्बन पे नाइट्रोजनस बेस अटैच होता है वाया अ Glycosidic बॉन्ड। तो जितने नाइट्रोजनस बेसिस उतने Glycosidic बॉन्ड। देखो ये Glycosidic बॉन्ड है, नाइट्रोजनस बेस पहले कार्बन पे Glycosidic बॉन्ड से जुड़ा है, तो जितने नाइट्रोजनस बेसिस उतने Glycosidic बॉन्ड। ये देख लो आप, यहाँ पर ये नाइट्रोजनस बेस है, ये और ये पूरा है ना डबल रिंग स्ट्रक्चर, ये यहाँ पर जुड़ा है, ये न, ये है आपका Glycosidic बॉन्ड। तो जितने बेसिस उतने बॉन्ड्स, तो 60 बेसिस है तो टोटल 60 Glycosidic बॉन्ड्स प्रेजेंट होंगे। आपको बस ये ध्यान रखना है कि हर एक बेस में एक Glycosidic बॉन्ड होता है, तो आपको हर बार ये कैलकुलेट करना है कि नंबर ऑफ बेसिस कितने हैं। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। इसका आंसर होगा 60 Glycosidic बॉन्ड्स। आपके पास भी अगर इस तरह के कोई डाउट्स है जो आपसे नहीं हो रहे हो, अच्छे डाउट्स है, तो मुझे व्हाट्सएप कर दो इस नंबर पे, मैं सोल्यूशन बनाकर अपलोड कर दूंगा। देखो अच्छे क्वेश्चंस होंगे तो अपलोड करेंगे और नॉर्मल क्वेश्चंस होंगे तो हम आपको वहीं व्हाट्सएप पर ही उसका रिप्लाई कर देंगे। तो बस that's it, thanks a lot for watching us.